चुर्टि यहां कारक्रिम कर रहे हैं pię चुछा कर रहे हैं क्या कुछ कह रहे हैं सुनवा देते आपको पुच्ति लगते थे उनका भी नुक्सान और कभी-कभी तो नाम किसी का देखाया जाता था और काम करने के लिए किसी और को भेज देते थे रामचंदर का नाम बताया शाम प्रशाद ने काम किया और मोन प्रशाद को पैसे बिल गए और ये जगड़े लगातार बने रहते थे आखरी ये सारी जिब धान में आई तो हमने उसमें इस प्रकार का कारकम चलाया जिसमें सभी को सुईदा हुई सरकार को भी लाग हुआ और काम करना व्यक्ति वो भी निश्चिन तोकर के काम करने लगा हमने शुरू किया हरियाना कौशल रोजगार निगम और इस कौशल रोजगार निगम के माद्यम से एक प्रकार से ठेकदारी प्रथा उसकी समाप्ती हुई जो के बहुत से ऐसे करमचारी संग्ठन जो थे पहले से मांग करते थे के ठेकदारी प्रथा को समाप्त किया जाए इसमें जो लोग पहले से लगे हुए थे उनको भी उस ठेकदारी प्रथा के माध्यम से उनके जब सब लाव उनको मिलते नहीं थे ना उनको EPF मिलता था ना ESI का लाव होता था और नहीं लेवर वेलफेर फंड के माध्यम से उनके परिवारों के चिंता की जाती थी जब हमने ऐसे पुराने सब लोगों को भी हरियाना कौशल रोजगार निगम अर्थात HKRN में उनको पोर्ट कर लिया है और नए भी लोगों की जो आवशक्ता डिपार्टमेंट्स की थी उसकी पूरती भी HKRN के माध्यम से ये की जा रही है अगर मैं संक्या के बारे बताऊं तो आज 1,8,000 लोग ऐसे हैं इस प्रकार से एक पारदर्शी तरीके से इस काम को किया गया है अब जो नए लगते हैं उनको कोई किसी की सफारेश से ना किसी अधिकारी अवशर से बात करें नेता की सफारेश से बलके एक मेरिट के अधार पर उनकी परिवार की आय कितनी है व्यक्ति की योगता कितनी है और व्यक्ति रहता कहां है क्योंकि कम आय होने के नाते से योजना बनाई गई कि जहां व्यक्ति की आवशकता है काम करने की उसी ब्लॉक या उसके आसपास का व्यक्ति ही नौकरी मिले ताकि इतनी कम आय में अगर सो किलो मिटर दूर जाता है तो उसके आने जाने की कठाई या वहां रहने की कठाई इसको भी अमने ध्यान किया है इस प्रकार से हमने जो पहले चरण में ऐसे लोगों को नोकरी दी जिनकी परिवार की आए एक लाख रुपया यह इससे कम थी दूसरे चरण में एक लाख इस काम को हमने आगे बढ़ाया है और नकेवल नोकरी दी बलके इसके बाद हमने जो सरकारी करमचारियों को सुधाय मिलती हैं उनमें भी बहुत सुधाय दी हैं दस आकस्मिक आवकाश ऐसे ही दस मेडिकल आवकाश और महिला करमचारियों के लिए मातरित आवकाश मातरित 1,80,000 से ले करके 3,00,000 की आये के बीच में आते हैं तो मात्र पंदरा सुर रुपया उसका प्रीमियम देने के साथ ही उनको इस विधा उपलव्द कराई गई पंदरा सुर रुपया एक साथ देने के बजाए मासिक 125 रुपया अपनी सेलरी में से कटा करके और इस सुविधा को इनको मोहिया कराया गया है ताके स्वास की द्रिख्षी से ऐसे सब परिवारों की ये जो आयश्मान योजना पांच लाख पर प्रति परिवार इसका सुलोब एक विवस्था इनके लिए की जा सके केवल इतना ही नहीं तो हमने इस पोर्टल के माध्यम से प्राइवेट नौकरियों को भी यानि एक प्रकार से देने के लिए योजना बनाई है जो private entrepreneur हैं उद्द्योग पती हैं वो भी इस portal के माध्यम से नौकरी प्राप्त कर सकते हैं और साथ ही विदेश में रोजगार विदेश में रोजगार के लिए भी क्योंकि युवा शक्ती बहुत बढ़ी आकांक्षा रखते हैं कि हम विदेशों में जाकर रोजगार करें वो भी illegal तरीके से donkey आदी का जो एक platform बना कि donkey jump के माध्यम से उनका टेस्ट आदी लेकर के उसको भेजने लगे और बहुत से लोगों की तो जान जोखिम में भी आ गई तो इसको ठीक करने के लिए हमने हरियाना का जो हमारा विदेश सयोग विभाग है उसके माध्यम से हमने विग्यापन के माध्यम से ऐसे 10,000 से उपर लोगों को और उनको रोजगार देने के लिए registration करने लिए कहा है और मुझे खुशी है बताते हुए कि लगबग 5,000 लोग ऐसा registration कर चुके हैं और अभी तो समय प्रयावत भाकी है इस समय में यदि लोग registration करते हैं तो उनका प्रस्रेक्शन करा करके और उनको विदेशों में भीजा जाएगा 25 से 40 साल के युवा यूतियां इसके अपना आवेदन कर सकते हैं और इन देशों में श्रमिक, सिक्यूरिटी गार्ड, स्टाफ नर्स, आदिविक के जो काम है इसको जो है उनके अंदर भीजा जाएगा त तरीका यूकों को विदेशों में भीजने का चाये कबूतरबाजी है डॉंकी है अत्वा गलत तरीके से विदेश भीजने के लिए उनको प्रोसान दिये जाता है वो रुकेगा और हमने तो यहां तब भी कहा है कि विदेश जाने के लिए जो जो नौजवान हमारी जो पढ पासपूर्ट लेकर के भी बाहर निकले हैं ताकि विदेश जाने के लिए उनको यह सुईधाएं यह दी जा सके तो मेरा आप से निविदन है कि यदि आप HKRN के माध्यम से अपना नाम सुची में लिखाना चाहें ताकि हमारे पास एक डाटा बैंक यह त्यार रहे कि आपकी युग्यता के इसाब से आपकी रैंकिंग के इसाब से कहीं भी आपको नौकरी दिलाई जा सके तो आप आज ही जो पोर्टल हमारा बना है HKRNL.ITI.gov.in इसको खुल करके इस पर पंजी करन करें ताकि आप भी एक जिसको कहना चाहिए पंक्ती में एक क्यू में लग जाएं कि आपके रूंक के रैंकिंग के साब से आपको भी काम की ओफर दी जा सके हम आपको काम की ओफर देते हैं यदि आप सुईकार करते हैं हम जानते हैं सब कि सरकारी नोकरियां उनके एक सीमा है क्योंकि हर वर्ष 20 से 25 जार नोकरियां ही अन एवरेज ये निकल पाती है अब ये ठीक है कि पिछले कई वर्षों में हम सरकारी नोकरियां शायद उतनी नहीं दे पाए तो अभी आगामे इस 6 मेने के अंदर अंदर 60 1000 नई नोकरियां ये हम देने जा रहे हैं हमने पिछले अपने साड़े 9 साल के कारेकाल में एक लाग से उपर सरकारी नोकरी ये दी है फिर भी जिनकी बारी सरकारी नोकरी में नहीं आती है उनको एचक्यारन जैसा प्लेटफॉर्म यदि सुईधाइस की मिलती है तो उसका रूप योग करना चाहिए ट्रांस्फिरेंट इस हमारे इस पोर्टल को किसी भी मानुए हस्तक शेप के बिना चलाया जाता है टैक इनवल्ट ऑनलाइन सिस्ट्रम इसमें हमने रखा है और इसमें सीबीसी का जो रिजरोशन है उसका भी पूरा ध्यान रखा गया है ताकि कि किसी वर्ट के साथ कोई अन्याय नहों इसका भी मध्यान रखते हैं आकर यह जो सिदा लोगों को नोकरी रखते हैं पहले तो कंट्रेक्टर के माध्यम से उनकी सेलरी जाती थी लेकर हमने उस प्लेटफार्म को इपेमिट के माध्यम से सिदा उसके खाते के अंदर और यह किसी की कोई शिकायत जो है हमको मिलती नहीं है और व्यक्ती जो इस प्रकार से रेज्टर करते हैं उनकी कौशल विकास के नातीबी हमने हर्याना कौशल विकास मिशन और विष्कर्मा कौशल विष्विकास विष्व रखत जाएगी और ट्रe Valve के बाद जहां भी इसके आव जोज़गार यूगाओं को इस रास्टे कोशल योजना के अंतरगत और काम दिलाएंगे और आपको बदाते हैं खुशी हो रही है कि उसमें असी अजार यूगों को हम लोग काम दिला चुके हैं और शेश प्रक्रिया जारी है और ये चौबीस तैईस चौबीस माक्ति तक हम इस दो लाग के टार्गट को पुराग अवश्य करेंगे आप लोग इसमें जो जो लोग सयूग करें जो जो लोग इसमें भाग लेना चाहें जरूर भाग लें और इस जो एचके आजम का मारा पोर्टल है इस पोर्टल के माद्यम से हर किसी यूवा वेरुज़गार होंगा कि आपका अनुभव इसमें कैसा रहा आपसे जो बाच्चित होगी तो आप हमें बताइए और अगर आपसे अमारी बाच्चित का उसर नहीं मिलता है तो आप लिख करके हमको भीज़ देजिए और आपको निश्यत रूप से उसका जवाब भी मिलेगा इस विवस्त अजरी मनोहरलाल के विशेश चरचा कारिकरम देख रहे थे आप जहां उन्होंने तमाम योजनाओ की शिर्वाद जो सरकार की तरफ सी की गई है उसकी जानकारी रखी सामने साथी हर्याना कौशल रोजगार निगम को लेकर के भी तमाम जानकारी साज़ा की उन्होंने साफ के दार प्रथा खत्म करी गई है सरकारी करमचारियों को बहुत सो विधाएं भी दी गई है